हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं filmibeat और मैं हूं आपके साथ कृतिका। लेकर आ गई हूं Bigg Boss तेरह की एक धमाकेदार खबर। जी हां, कल हमने आपको खबर दी थी कि एक टास्क के दौरान Shehnaz Gill कौर फर्श पर गिर जाती है। जी हां, अचानक से टास्क के दौरान वो जब आ रही होती है तो उनका पैर फिसलता है और वो जोर से धड़ाम होकर फर्श पर गिर जाती है। और ऐसा देखते ही अपने Siddharth Shukla काफी भावुक हो जाते हैं, वो काफी इमोशनल हो जाते हैं, या फिर यूं कहे कि शहनाज को इस तरह से गिरता देख वो काफी परेशान हो जाते हैं। वैसे भी बिग बॉस के घर में शहनाज और सिद्धार्थ की बॉन्डिंग देखते ही बनती थी। इन दोनों के बीच एक अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। यहाँ तक कि शहनाज भी दिल ही दिल में सिद्धार्थ को काफी पसंद करने लगी है। वहीं सिद्धार्थ भी शहनाज को लेकर काफी स्पेशल फील करने लगे हैं। वैसे आपको बता दें कि शो में Shehnaz Gill अपनी तारीफ से भी काफी इमोशनल हो गई थी। दरअसल असीम और रश्मि शहनाज की ब्यूटी, मुस्कान और उनकी सिंगिंग एबिलिटी की काफी तारीफें करते हैं और ये सब बातें सुनकर Shehnaz Gill थोड़ा सा इमोशनल हो जाती हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Siddharth Shukla काफी दिनों से सीक्रेट रूम में थे। आप जानते हैं कि उन्हें टाइफाइड हुआ है और उनका इलाज सीक्रेट रूम में ही चल रहा था। उनकी हेल्थ का ध्यान रखा जा रहा था, लेकिन अब उनकी तबीयत थोड़ी बिगड़ी, जिसके बाद उन्हें सीक्रेट रूम से सीधा अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां पर उनका ट्रीटमेंट जारी है। वहीं अब दूसरी तरफ Paras Chhabra ने घर में एंट्री ले ली है। शहनाज पारस को देखकर खुश तो होती है, लेकिन वो खुशी से झूमती नहीं है, क्योंकि उस दौरान उन्हें Siddharth Shukla की याद आ जाती है और, और वो सिद्धार्थ को ही कहीं ना कहीं तलाश रही होती है। हालांकि अभी तक शहनाज ने पारस से भी सिद्धार्थ के बारे में सवाल नहीं किया है, लेकिन उम्मीद है कि वो पारस से जरूर पूछेंगी कि आखिरकार उनके सिद्धार्थ कहाँ पर है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।